Hello friends, welcome to our channel youth pharmacy. दोस्तों, आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं acebrophylline tablet के बारे में। वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे कि ये दवा क्या होती है, मार्केट में अपने को कौन कौन से ब्रांड नेम से ये दवा मिल जाती है, साथ ही जानेंगे इस टेबलेट की क्या यूजेज है, इसकी डोज क्या रहती है, कैसे इसको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जानेंगे इसके side effects, यानी कि इस दवा के क्या side effects हो सकते हैं, और जानेंगे प्रिकॉशंस यानी कि सावधानियाँ, यानी कि इस दवा को यूज़ करते समय किन किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो सब कुछ अपन इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि ये दवा क्या होती है। So it is belongs to the class of drugs called mucolytic agents और ब्रोंकोडायलेटर, यानी कि ये दवा ब्रोंकोडायलेटर और म्यूकोलाइटिक एजेंट्स क्लास की दवा होती है। यानी कि अपन इसको एक कफ या फिर स्पुटम थिनर दवा बोल सकते हैं। ये अपनी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में, लंग्स में जो एल्वियोलाई होते हैं या फिर जो अपना रेस्पिरेटरी पथ होता है उसको डायलेट करने का ये काम करती है। It is use to treat respiratory disease like asthma, COPD। जो अपनी रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो बीमारियां होती है, asthma, copd यानी कि chronic_obstructive_pulmonary_disease या फिर ब्रोंकाइटिस है, इन सबको ठीक करने के लिए दवा यूज़ में ली जाती है। It helps in relaxing the muscles of the air passage. ये जो अपने जो एयर पासेज होते हैं उनकी मसल्स को ये रिलैक्स करती है, जो एयर अपना जो एयर भी होता है उसको वाइड करती है, और जो अपने को सांस लेने में दिक्कत होती है पेशेंट्स को, जिनको asthma की प्रॉब्लम्स है, उनको सांस लेने में ये दवा लेने के बाद आसानी होती है। सो, इस तरह से ये दवा काम करती है और <clears throat> इसके ये मेनली इसका यूज़ इस तरह से लिया जाता है। आगे अपन बात करेंगे कि ये दवा मार्केट में अपने को कौन-कौन से ब्रांड नेम से मिल जाती है। सो, अलग-अलग एरिया में ये अलग-अलग नाम से मिल सकती है। यहाँ पर हम कुछ फेमस इसके जो ब्रांड नेम है उनकी बात करेंगे। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि ये दवा कितनी स्ट्रेंथ में आती है। ये दवा अपने को 50 M G, hundred M G and two hundred M G की स्ट्रेंथ में मिल जाती है। यहाँ अपन कैप्सूल फॉर्म की बात कर रहे हैं, इसके अलावा भी ये अपने को टेबलेट और सिरप फॉर्म में भी मिल जाती है। सो ब्रांड नेम की बात करें, सो फर्स्ट ब्रांड है इसमें एबीफाइलिन, नेक्स्ट है Macphylline एंड नेक्स्ट है एम्ब्रोडिल एक्सपी जो कि ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। नेक्स्ट है एसीब्रोबिड जो कि डॉक्टर रेड्डीज द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। एंड नेक्स्ट है एबीफ्लो एबीफ्लो जो होता है ये ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। सो, ये इसके कुछ ब्रांड नेम है जो कि मार्केट में अपने को किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाते हैं। नेक्स्ट अपन जानेंगे इस टेबलेट के यूजेज क्या है, यानी कि इस कैप्सूल को किन किन बीमारियों में यूज़ किया जाता है। सो फर्स्ट है ट्रीटमेंट ऑफ asthma. अगर किसी को asthma की बीमारी है, सांस लेने में प्रॉब्लम्स होती है, asthma अटैक आता है, तो उनको ये दवा सजेस्ट की जाती है डॉक्टर द्वारा। ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस क्या होता है कि आपकी जो एयरवेज है लंग्स में, जो आपकी एयरवे जो ब्रोंकाई जो होती है उनके अंदर स्वेलिंग या फिर स्पुटम या फिर जो एक लिक्विड जमा हो जाता है, उसकी वजह से आपकी ये इनका डायमीटर कम हो जाता है। सो उस वजह से सांस लेने में काफ़ी दिक्कत होती है। इसके अलावा ड्राई राइनाइटिस है और copd है, यानी कि chronic_obstructive_pulmonary_disease, उसके अंदर ये दवा यूज़ की जाती है। सो इस तरह से रेस्पिरेटरी डिजीज़ जितनी भी होगी, asthma, copd, ब्रोंकाइटिस, इन सब के अंदर ये दवा यूज़ की जाएगी। आगे बात करेंगे इसकी डोज की और कैसे इसको क्या लिया जाता है उसके बारे में अपन बात करते हैं। So basically dose depend on patient's disease and condition, यानी कि पेशेंट की स्थिति और उसकी कौन सी बीमारी है, डोज उसके ऊपर डिपेंड करती है। जनरली अपन बात करते हैं इस टेबलेट को 100 एम जी की कैप्सूल को दिन में एक टाइम एक टाइम शाम के समय खाना खाने के बाद यूज़ किया जाता है। और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है, सीवियर कंडीशन है, तब इसको 100 एम जी की दवा को सुबह और शाम खाना खाने के बाद दिया जाता है। सो इस तरह से ये दवा ली जाती है और बिना डॉक्टर के एडवाइस के कोई सी भी दवा आपको नहीं लेनी है। डॉक्टर के अंडर, डॉक्टर की सुपरविजन में ही आपको medicine का यूज़ करना है। आगे बात करेंगे इसके side effects की, यानी कि इस दवा के क्या नुकसान हो सकते हैं। सो फर्स्ट है एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट, यानी कि जिसको अपन गैस की प्रॉब्लम बोलते हैं, वो आपको इस दवा को लेने के बाद हो सकती है। इसके अलावा एब्डोमिनल पेन हो सकता है, वॉमिटिंग, उल्टी हो सकती है, दस्त हो सकते हैं, कब्ज़ की परेशानी हो सकती है। इसके अलावा आपके हार्ट बर्न यानी कि चेस्ट में पेन या चेस्ट में जलन जैसा आपको फील हो सकता है। ये सभी side effects एक या दो दिन तक रहते हैं। अगर ज़्यादा दिन तक रहे या फिर आपको इसके अलावा भी कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो तो आपको डॉक्टर से तुरंत बताना चाहिए ताकि वो आपकी दवा कुछ बदल सके या फिर आपको कोई और medicine सजेस्ट करे। आगे बात करेंगे प्रिकॉशंस, यानी कि ये दवा अगर यूज़ कर रहे हो तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, उनके बारे में हम जानेंगे। सो फर्स्ट है history of smoking, kidney, liver and heart disease. आप अगर ये दवा यूज़ कर रहे हो तो सबसे पहले डॉक्टर को अपनी कोई भी आपको किडनी से रिलेटेड बीमारी हो, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो, या फिर आपके हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या फिर आप स्मोकिंग करते हो, ये सब परेशानी अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइए, क्योंकि ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले इन बातों का पता होना ज़रूरी है। डॉक्टर को ये बातें आपको ज़रूर बतानी चाहिए।
If you pregnant and breast feeding mother tell your doctor before treatment. अगर आप प्रेग्नेंट है या फिर लैक्टेशन है, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग कराती है, तो ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर को ज़रूर बताइए, क्योंकि इन बातों का डॉक्टर को पता होना ज़रूरी है ताकि वो आपको दवा की डोज वगैरह आपको अच्छे से डिसाइड कर सके। And do not consume alcohol during use of this tablet. इस दवा को यूज़ करते समय अल्कोहल का यूज़ नहीं करना है, अगर कोई अल्कोहल यूज़ कर रहा है तो उसको ये दवा बिल्कुल नहीं देनी है। सो ये कुछ प्रिकॉशंस है जिनका ध्यान रखा जाना चाहिए ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले। और डॉक्टर को अगर आप ये सब चीज़ें बताते हैं तो आपकी बेसिकली आपकी डोज कैसे क्या रहेगी वो डॉक्टर अच्छे से डिसाइड कर पाते हैं। सो ये थी Acebrophylline tablet से रिलेटेड कंप्लीट कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। Thank you.